नमस्कार आप सभी दर्शकों का स्वागत है आपके अपने चानल एस्ट्रो मित्रम में इस वीडियो में दिखाई गई उप्योग की गई अथवा प्रकाशित की गई सामगरे एस्ट्रो मित्रम के साथ पंजी कृत संबंधित लेखक जेतुशी से संबंधित है इस वीडियो को केवल देखने के लिए यूट्यूब से एक्सेस किया जा सकता है और इसे पुना किसी भी माधिम से प्रकाशित या वित्रेत करने के समस्ता दिकार एश्ट्रो मित्रम के अधीन है करिये रुद्राभिशेक बनेगी शिवजी की क्रपा वही रुद्राभिशेक करने से व्यक्ति की कुल्ली से पातक कर्म एवं महा पातक भी जल कर भस्ट मुह जाते है इसलिए आप भगवान शिव को प्रचन करने के लिए पूरी श्रद्दा भक्ति के साथ रुद्राभिशेक करें शिव पुराण के अनुसार अलग-अलग द्रव्यों से अभिशेक करने पर अलग-अलग फलों की प्राप्ति होती है आप जिस उद्देशी की पूर्ती के लिए रुद्राभिशेक कर रहे हैं उसके लिए किसी द्रव्य का अस्तमाल करना चाहिए उसका पूरा उल्लेक शिव पुराण में किया गया है जल से रुद्राभिशेक करने पर व्रिष्टी होती है कुशाजल से अभिशेक करने पर रोग, दुख से छुटकारा मिलता है दही से अभिशेक करने पर पशु, भवन तथा वाहन की प्राप्ती होती है गन्ने के रस से अभिशेक करने पर लक्ष्मी प्राप्ती होती है मधुयुक्त से जल अभिशेक करने पर धन्वृद्धी होती है तीर्थ जल से अभिशेक करने पर मोक्ष की प्राप्ती होती है इत्र मिले जल से अभिशेक करने से बिमारिया नश्ट होती है दूद से अभिशेक करने से पुत्र प्राप्ति, मधुमे रोग की शांती और मनो कामनाय पून होती है गंगाजल से अभिशेक करने से ज्वर्ठ ठीक हो जाता है दूद शरकरा मिश्रित अभिशेक करने से सदबुद्धी प्राप्त होती है घी से अभिशेक करने से वंश विस्तार होता है सरसों की तेल से अभिशेक करने से रोग और शत्रु का नाश होता है शुद्ध शहद रुद्र अभिशेक करने से पापों का क्षय होता है इस प्रकार शिफके रुद्र रूट के पूजन और अभिशेक करने से जाने अंजाने होने वाले पापों से भक्तों को शीग्र ही छुटकारा मिल जाता है शिफके आशिरवाद से समरुद्धी, धनधाने, विद्या और संतान की प्राप्ती के साथ सभी कमनों कामनाय पून होती है हमें आशा है कि यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करें हमारा चानल एस्ट्रो मित्रम एवं किसी भी प्रकार की समस्या या जोतिश से संबंदित जानकारी के लिए हमें संपर्क करें आपकी सहायता को सदेव तत पर हमारी कुशल टीम आपसे जुड़ने की आशा करती है धन्यवाद आपके समय के लिए